हाय फ्रेंड्स, आज से पाँच मिनटों में झटपट सा एक नाश्ता बना के आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैं बनाने वाली हूँ Bread और Dahi से। ये बहुत ही स्वादिष्ट एक नाश्ता है और आप आसानी से घर पे बना के रेडी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ले लिए हैं एक बड़ा सा बोल, उसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच बेसन। बाइंडिंग के लिए यहाँ पे बेसन हम यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे चुटकी भर हल्दी पाउडर और one four teaspoon Kashmiri red chilli powder. स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे एक हरी मिर्च। हरी मिर्च को आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हरी मिर्च को चॉप करके ऐड कर रही हूँ। अब इसमें ऐड कर देंगे फ्रेश धनिए के पत्ते। धनिए के पत्ते को भी बहुत ही अच्छी तरह से चॉप्ड कर लेंगे, उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे। तो बस अब सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़े चम्मच दही। और जिस बोल में हम दही लिए थे उसी बोल में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड, ये जो बैटर है ये ज़्यादा पतला नहीं होगा, थोड़ा सा थिक बनाना होगा। तो इस तरह से बैटर को बहुत ही अच्छी तरह से हमें फेंट लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से रहेगा। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना हो गया है। अब बारी है Bread लेने की। अब ये जो Bread है इस बैटर में हम लोग इस तरह से डुबो लेंगे और चारों तरफ से बैटर को लगा लेंगे। तो बस अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे हम तवा ले लिए हैं और तवे को हम गरम कर लिए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पे सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ये जो Bread है इसमें ऐड करके गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में रख के इसे हम सेक लेंगे। एक साइड हो जाए तो इसे पलट के दूसरे साइड भी एक तरह से ही सेक लेंगे। तो एक साइड यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से बन गया है। अब इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे ऑयल। तो आधा छोटे चम्मच ऑयल ऐड कर रही हूँ। अब इसे दोनों साइड अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और जब दोनों साइड अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो इसे आप निकाल के सर्व कर ले। लेकिन सर्व करने से पहले इसके ऊपर हम लगाएंगे तड़का। तो इसके लिए एक चम्मच तेल गरम करके उसमें ऐड कर देंगे सरसों और ऐड करेंगे कारी पत्ता। तो बस चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड, इसे आप प्लेन भी इस तरह से सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा सा चॉप्ड किया हुआ प्याज और फिर वो जो तड़का हम लोग रेडी करके रखे थे वो इसमें ऐड करके गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। फ्रेंड, आशा करती हूँ आज का ये ब्रेकफास्ट रेसिपी आप सबको पसंद आया होगा। आप लोग भी घर पे एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़े रहें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you.